देखिए हम चुनाव को कभी भी हलके में नहीं लेते, चुनाव है, जनता को अमत है, तो इसलिए हमने 84 दिन में लगबग 780 नुकर सभा, मीटिंग्स ये सब किया है, और साथी साथ हमने 88 और लोग सभा में भी हम परचार करके आए है, अपने दिल्ली की छेओ सीट पे गए ह मेरा मानना है कि हमारे लिए कनहिया कुमार कोई चैलेंज नहीं है, कनहिया कुमार को प्रत्यासी बनाकर कॉंग्रेश ने अपना अंतिम अध्याय लिख दिया है, कनहया कुमार को जैसे ही लोग सुनते कि अच्छा यही है जिसने भारत तेरे टुकड़े होंगे का अभियान चलाया यही है जिसने कहा घर-घर से अफजल निकलेगा कितने अफजल मारोगे यही है जिसने 36 गड़ में CRPF की जवालों की शहादत के बाद जश्र मनाया यही है जो दुरगा जी को नहीं मानता है महिसा सुर को मानता है तो ऐसे व्यक्ति को मुझे लगता है कि छेतर की जनता कभी भी वो बटन नहीं दबाएगी कॉंग्रेस पहले ही छोड़के चली गई अध्यक्ष चले गए छोड़के इसलिए 25 तारी को आप देखिएगा कनहिया कुमार का जो परचे है लोगों में लोग सहम गए हैं कि कॉंग्रेस और आमादनी पार्टी ने अपना असली परचे दिखा दिया और कल का चुनाव लोग बहुत बड़ी संख्या में मतदान करेंगे और वो मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाने के लिए होगा इसा मरविस्वास